हेलो फ्रेंड्स, डब्ल्यू स्क्रिप्टेक के इस प्रोग्रामिंग चैनल पर मैं मनीष केलोत आपका वेलकम करता हूं। फ्रेंड्स, C Programming की सीरीज में आज का हमारा टॉपिक है dangling, null and wild pointers in C programming language. ठीक है फ्रेंड्स, हम पॉइंटर्स का जो है टॉपिक पढ़ रहे थे, उसके बारे में मैंने आपको बताया था पॉइंटर्स क्या बेसिकली क्या होते हैं, पॉइंटर्स टू पॉइंटर्स, पॉइंटर्स को और एरे में क्या रिलेशनशिप है, ये सारा हमने डिस्कस किया। ओके, तो फ्रेंड्स ये जो पॉइंटर्स आज हम जो डिस्कस कर रहे हैं बेसिकली ये एक वाइवा या इंटरव्यू टाइप के क्वेश्चंस हैं जो आपसे नॉर्मली जब आप इंटरव्यू देने के लिए जाते हैं तो आपसे पूछे जाते हैं। ओके, तो उन्हीं के बारे में हम डिस्कस करेंगे बेसिकली dangling, Null और ये Wild Pointers बेसिकली है क्या। ओके, सो फ्रेंड्स ध्यान दीजिएगा, a pointer pointing to a memory location, obviously बात है कि एक pointer में क्या होगा, किसी पर्टिकुलर दूसरे वेरिएबल का क्या होगा, एड्रेस स्टोर होगा, उसी को हम क्या कहेंगे, pointer कहेंगे। ठीक है, दैट हैज बीन डिलीटेड, अगर वो लोकेशन डिलीट हो गई है, फ्री हो गई है, तो उसको अपन क्या कहेंगे, dangling pointer. एक ऐसा pointer जो पॉइंटिंग लोकेशन को लोकेट कर रहा है जो ऑलरेडी क्या हो गई है, डिलीट हो गई है, उसको क्या कहेंगे हम, dangling pointer. There are the different ways where the pointer act as a dangling pointer. कुछ तरीके हैं फ्रेंड्स, एक pointer जो है dangling pointer की तरह ट्रीट करता है, इसको ही हमें क्या करना है, डिस्कस करना है, कैसे कौन-कौन से तरीके हैं जहां पर एक pointer जो है वो dangling pointer बन जाता है। ठीक है, तो मैं आपके सामने एक एग्जांपल रख रहा हूं। अभी हमने friends dynamic memory allocation DMA का डिस्कशन नहीं किया है। ठीक है, जहां पे हम मेलॉक और कैलॉक फ्री फंक्शन का यूज में लेके क्या करेंगे, डायनामिक मेमोरी एलोकेशन करेंगे। अभी तक हम जो भी एलोकेशन किया है फ्रेंड्स वो कैसा है, एक स्टैटिक मेमोरी एलोकेशन है, जहां पर हमें कंपाइल टाइम पर ही साइज डिसाइड हो जाती है कि इस पर्टिकुलर डेटा टाइप या वेरिएबल को क्या साइज एलोकेट होगी। ठीक है, बट यहाँ डीएमए क्या होगा, वेरिएबल साइज एलोकेट होगी, हम रन टाइम पर जो है साइज डिसाइड होगी कि इस पर्टिकुलर जो हमने वेरिएबल लिया है इसको रन टाइम पर कितनी साइज एलोकेट होगी एज पर दी नीड। ठीक है, तो फ्रेंड्स मेलॉक, कैलॉक और फ्री ये सारे जो फंक्शंस हैं, प्री डिफाइंड फंक्शंस हैं, इनका यूज हम करेंगे डीएमए में। बट अभी आप ये समझिए कि मेलॉक जो है क्या करेगा, साइज अलोकेट करेगा, जितनी अपनी रिक्वायरमेंट है उतनी साइज अलोकेट कर देगा। और ये बेसिकली क्या होता है, pointer, void pointer रिटर्न करता है। वॉइड pointer जो है हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे कि वॉइड pointer क्या होता है। तो ये वॉइड pointer रिटर्न करता है, इसको हमने टाइप कास्ट किया किसमें, इंटीजर टाइप के pointer में, और जो यहाँ से एड्रेस रिटर्न हुआ है उसको हमने क्या किया, एक पीटीआर के pointer वेरिएबल में क्या कर लिया, हमने सेव कर लिया। ठीक है, pointer वेरिएबल में हमने सेव कर लिया। Now after below a free call PTR becomes a dangling pointer. जैसे ही फ्रेंड्स यहाँ पर फ्री जो है कॉल होगा, पीटीआर क्या बन जाएगा, dangling pointer बन जाएगा, क्योंकि पीटीआर जो यहाँ पर हमने फ्री फंक्शन में पास किया है वो क्या करेगा, जो पीटीआर को मेमोरी अलोकेट हुई है उसको क्या कर देगा, डी अलोकेट कर देगा।
ये malloc एलोकेशन के लिए काम में लिया जाता है for allocation of memory, and this free function is for deallocation of memory, memory को फ्रीज कर देगा। अब जो ये पीटीआर ऐसी लोकेशन को पॉइंट आउट कर रहा है जहां पर वो मेमोरी ही फ्रीज हो गई है, तो अब पीटीआर क्या बन गया, एक dangling pointer बन चुका है। Okay, no more no more a dangling pointer, so PTR is equal to null. ठीक है, बात समझ में आई आपको? तो ये एक मैलॉक और कैलॉक के बारे में मैं अभी आपको ज्यादा नहीं बताऊंगा, जब हम डीएमए का चैप्टर पढ़ेंगे तब हम डिटेल में डिस्कशन करेंगे। ठीक है, अभी आप ये समझिए कि मेमोरी को अलोकेट किया, उसके बाद में उसको फ्री बंद कर दिया। अब जो पीटीआर है वो एक्ट करेगा किसकी तरह, dangling pointer की तरह ट्रीट करेगा। ओके, नाउ फ्रेंड्स एक और एग्जांपल आप देखें, the pointer pointing to a local variable become a dangling when local variable is not a static. ठीक है, एग्जांपल आप देखें, हमने एक फंक्शन कॉल किया फन नाम से, ये रहा फंक्शन कॉल किया, ठीक है, और देखिए इसका जो रिटर्न टाइप है वो क्या है, इंटीजर pointer है। ओके, तो यहाँ पर एक वेरिएबल लिया x is equal to five और हमने क्या किया, x का जो एड्रेस है बेसिकली वो हमने रिटर्न करवाया, और वो एड्रेस कहाँ सेव हुआ, इस pointer variable ptr sorry p में। ठीक है, now p points to something which is not a valid more. ठीक है, which is not a valid more. Why so? Because x is a local variable of this function fun. X क्या है, ये लोकल वेरिएबल है, इसका स्कोप सिर्फ इन्हीं कर्ली ब्रैकेट्स के अंदर है, इसके बाहर नहीं है। इसके बाहर इसका स्कोप क्या हो जाता है, खत्म हो जाता है। तो अब पीटीआर जो हमारा pointer वेरिएबल है p, उसमें क्या होगा, कुछ भी नहीं होगा। तो p क्या करेगा, एक ऐसी लोकेशन को पॉइंट आउट करेगा जो है ही नहीं। ठीक है, तो p points to the something which is not a valid more, वो वैलिड है ही नहीं। ठीक है, अगर हम इसको डी रेफरेंस करेंगे तो एक गार्बेज एड्रेस जो है हमारे पास में रिट्रीव होगा, because p यहां से जो हमारे पास में जो एड्रेस रिटर्न हो रहा है वो एक लोकल वेरिएबल का है। अगर वो स्टैटिक होता, अगर वो फ्रेंड्स स्टैटिक होता तो हमारे पास में कुछ एड्रेस रिट्रीव होता। अब स्टैटिक क्या है ये हम जब स्टोरेज क्लास पढ़ेंगे तो मैं आपको बताऊंगा। अभी के लिए आप इतना ही समझें कि this one is a local variable. ठीक है, जब मैंने आपको फंक्शंस का टॉपिक पढ़ाया था तब मैंने आपको लोकल वेरिएबल और ग्लोबल वेरिएबल के बीच में डिफरेंस बताया था। तो ये this one is a local variable for this scope. इसका जो स्कोप है वो इन्हीं कर्ली ब्रैकेट्स के अंदर, इनके बाहर नहीं है। दैट्स वाई ये जो pointer में जो हमारे पास में एड्रेस आ रहा है वो क्या है, वो वैलिड ही नहीं है, कोई एक गार्बेज एड्रेस है।
ठीक है, क्लियर। तो इन कुछ सिचुएशंस में फ्रेंड्स हमको क्या मिलता है, एक dangling pointer मिलता है। अब हम बात करते हैं किसकी, null pointer की बात करते हैं। So null pointer is a pointer which pointing to nothing, किसी को पॉइंट आउट नहीं कर रहा है। In case if we don't have the address to be assigned to the pointer then we can simply use the a null. अगर हमारे पास में ऐसा कोई है एड्रेस ही नहीं है जो हम pointer को असाइन कर सके, तो हम क्या यूज कर सकते हैं, null यूज कर सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ इस एग्जांपल में देख रहे हैं फ्रेंड्स कि कोई एड्रेस नहीं है तो सिंपली हमने क्या किया, null असाइन कर दिया। अब नॉर्मली अब जब आप पीटीआर को प्रिंट करवाएंगे तो the value of PTR is totally a null. ठीक है, तो इस टाइप का जो pointer है पीटीआर ये, इसको हम क्या कहेंगे, null pointer कहेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट हम बात करते हैं wild pointer की। हमने dangling pointer डिस्कस किया, null pointer डिस्कस किया, अब हम बात करते हैं किसकी, wild pointer की। Wild pointer क्या है, which is which has been not been initialized to anything, not even null. ऐसा pointer जिसको आप इनिशियलाइज नहीं कर सकें, null के थ्रू भी इनिशियलाइज नहीं कर सकें। लास्ट हमने देखा कि आपने कोई एड्रेस नहीं था तो null से इनिशियलाइज कर दिया, लेकिन यहाँ पे क्या होगा कि ऐसा pointer जो null से भी इनिशियलाइज ना हो को हम क्या कहेंगे, wild pointer. The pointer may be initialized to a non null garbage value that may not be a valid address, क्योंकि ये कोई गार्बेज वैल्यू जिसको हम वैलिड एड्रेस नहीं कह सकते। ठीक है, तो ऐसी जो पॉइंटर्स होंगे उसको हम क्या कहेंगे फ्रेंड्स, wild pointer, जो किसी से भी इनिशियलाइज नहीं हो सकते, null से भी नहीं। ठीक है, एग्जांपल आप देखें friends, this one is a wild pointer जो कि आपने इसको किसी से भी इनिशियलाइज नहीं कर रखा है, ना किसी पर्टिकुलर एड्रेस से और ना ही null से। और एक दूसरा वेरिएबल आपने ले लिया x is equal to ten. Now p is not a valid pointer now. क्यों? क्योंकि आपने p में क्या कर दिया, x का एड्रेस ट्रांसफर कर दिया। जब आपने x का एड्रेस ट्रांसफर नहीं किया था उससे पहले ये जो p pointer था वो क्या है, एक wild pointer था। लेकिन जैसे ही आपने एक वैलिड एड्रेस x का एड्रेस जो है p में ट्रांसफर कर दिया, अब ये जो है एक wild pointer नहीं है। ठीक है, यहां तक ये wild pointer था। तो ऐसा pointer जो किसी से भी क्या हो, इनिशियलाइज ना हो, चाहे भली कोई एक वैलिड एड्रेस हो और चाहे भली वो null हो, null से भी इनिशियलाइज ना हो, उसको आप क्या कहेंगे, wild pointer. ठीक है, clear. So friends, this is all about the three pointers जो हमने डिस्कस किए, dangling, null and wild pointer. ये एक इंटरव्यू पर्पस से एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है कि what is the difference between a dangling pointer, null pointer and the a wild pointer. ठीक है, ये आपको ध्यान में होना चाहिए जब कभी भी आप इंटरव्यू पर्पस के लिए जा रहे हो, ठीक है, कंपनी के प्रोसेस में या फिर कहीं भी आप वाइवा देने के लिए जा रहे हो, तो ऐसे क्वेश्चंस जो है वो पूछे जाते हैं, इनकी डिमांड होती है। Okay, so friends, I hope कि इस पर्टिकुलर वीडियो से जो हमारा आज का ये कंसेप्ट है पॉइंटर्स का, जिसमें हमने तीन तरह के पॉइंटर्स डिस्कस किए, ये आपको समझ में आ गया होगा। Thank you so much watching this video.